नमस्कार, मैं हूँ एपी लकी और आप देख रहे हैं Capital News. Palamu जिला मुख्यालय की आवाज़ Capital News पर लगातार चहुओर एक बातें सामने आ रही है कि नगर निगम की ओर से टैक्स लिए जा रहे हैं, टैक्स वसूले जा रहे हैं। दरअसल ये टैक्स होल्डिंग टैक्स के नाम पर लिए जा रहे हैं और इसको लेकर के लगातार अब नगर निगम के हर एक क्षेत्रों में जोन स्तर पे कैंप किए जा रहे हैं और कैंप करके निगम कार्यालय की ओर से ये व्यवस्था की गई है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सेफ फॉर्म के माध्यम से कहा सकता है कि निःशुल्क अब होल्डिंग नंबर लेने की कवायद तेज की जाए ताकि आने वाले दिन में उन व्यवस्थाओं को सुदृढ़ की जाए जहां से निगम सुविधाएं मुहैया कराती है। ऐसे में निगम के टैक्स को लेकर के अब कई तरह के सवाल भी उठने शुरू हो गए हैं। लगातार ये बातें कही जा रही है कि सुविधा नहीं तो फिर टैक्स क्यों? इन सभी सवालों का कहीं ना कहीं एक मुखर आवाज सामने आया है, नाम है Deepak तिवारी। इंटक झारखंड के प्रदेश सचिव सह कांग्रेस के विश्रामपुर विधानसभा प्रभारी Deepak तिवारी ने स्पष्ट तौर पे ये कहा है कि सुविधा नहीं तो टैक्स नहीं। आखिरकार क्या जरूरत आन पड़ी कि सुविधा अगर नहीं तो टैक्स नहीं क्यों कहना पड़ रहा है? लगातार तो टैक्स को लेकर के हमेशा से कहीं ना कहीं सरकार की ओर से ये कहा गया कि आपको बार-बार कि मौका दिया जा रहा है। इस बार 30 जून तक का अंतिम मौका है, फिर आखिरकार टैक्स देने में समस्या क्या है?
देखिए, ये जो नकली टैक्स अभियान है ये तत्काल प्रभाव से बंद होना चाहिए। जब से निगम क्षेत्र में सिंगरा, रेड़मा या अन्य जो जगह है जुड़ा है, तो जो नए वार्ड बने बनाए गए हैं वहाँ पर ना अभी तक सड़क दुरुस्त हुई है, ना अभी तक नालियाँ दुरुस्त हुई हैं, ना अभी तक बिजली के तार जो लटके पड़े हैं वो दुरुस्त हुए हैं। किसी भी तरह का नए जुड़े हुए क्षेत्रों में निगम की ओर से कोई कार्य नहीं हो रहा है। जब भी हम क्षेत्र भ्रमण पर निकलते हैं तो देखते हैं कि दो झाड़ू लेके और निगम कर्मी घूम रहे हैं, सिर्फ यही दिखता है। इसके अलावा कोई भी विकास कार्य, विकास योजनाएं धरातल पे दूर दूर तक दिखाई नहीं देती है। आनन फानन में भाजपा नीति सरकार के द्वारा जो ग्रामीण क्षेत्र थे उसको जोड़कर और निगम बनाया गया और बनाने के बाद अभी तक विगत निगम को बने हुए तीन साल हो गए हैं। तीन साल के दरमियान आप किसी भी क्षेत्र में खुद से चले जाइए, क्योंकि आपके कैमरे में सभी चीज़ कैद होती रहती है। आप एक भी विकास योजना दिखाइए मेयर महोदया के समय में जो कहने लायक हो कि यह विकास हुआ है। सारा डाल्टनगंज शहर का सड़क नए क्षेत्रों के अलावा भी जो पहले से निगम में क्षेत्र हैं, एक भी सड़क सही नहीं है। आए दिन घटनाएँ हो रही हैं, लोग गड्ढे में गिर रहे हैं, मोटरसाइकिल लेके, कार लेके, चोट चपेट लोगों को लग रही है। लेकिन यहाँ के नगर निगम के पदाधिकारी हों, मेयर महोदया हों, ये सभी सो रहे हैं अपने अपने घरों में।
वो तो कहते हैं कि हमने सौ योजनाओं को लिया, सौ योजनाओं को शिलान्यास किया, लोकार्पण किया।
देखिए, इनके कहने से और अखबार में बयान देने से कुछ नहीं होगा। जनता सब जान रही है, लोग देख रहे हैं, विकास कितना धरातल पर है वह भी दिख रहा है। इन्हीं के यहाँ से योजना शुरू होती है, फेवर ब्लॉक लगाने का, टाइल्स लगाने का, और इन्हीं के यहाँ ख़त्म भी हो जाती है। बाकी कहीं भी आप दिखा दीजिए जहाँ टाइल्स लग रहा हो सड़क पे, फेवर ब्लॉक लग रहा हो सड़क पे, पीसीसी का निर्माण हो रहा हो, हमें तो कहीं नहीं दिखता है। हाँ, सिर्फ अखबारों में दिखता है कि आज इतने योजनाओं का शिलान्यास किया गया, कल इतने योजनाओं का शिलान्यास किया गया। लेकिन आप अगर दूर दृष्टि रखते हैं, आपके कैमरे में सभी चीज़ कैद होती है, तो आप खुद से जितने नए जुड़े हुए क्षेत्र हैं उनमें जाके देखिए कि अभी तक कोई भी योजनाएँ उन क्षेत्रों में नहीं शुरू हो पाई है।
सौ साल से अधिक पुराना इतिहास है पलामू जिला मुख्यालय का। बिजड़ा बाग से डाल्टनगंज बना और डाल्टनगंज से अब मेदिनीनगर हो गया। ऐसे में नगर पालिका से नगर परिषद और नगर परिषद से अब नगर निगम हो गया। कहीं ना कहीं 133 सालों के इतिहास में यह सवाल उठना लाजमी है कि सुविधाएँ आखिरकार क्यों नहीं उपलब्ध हो पाती है। टैक्स नहीं देने को लेकर के आप कहते हैं सुविधाएँ नहीं हैं। जो पुराने जो क्षेत्र हैं, जो नगर परिषद के क्षेत्र रहे, वो अभी तक सुविधाओं से वंचित है, तो आप कैसे उम्मीद करते हैं कि जो नए क्षेत्र जुड़े उनको भी सुविधाएँ मिल जाएगी, किसी की भी सरकार हो? क्योंकि कहीं ना कहीं इच्छा शक्ति का अभाव तो लाजमी है कि वो दिखाई पड़ता है।
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री के कार्य क्षेत्र में यह विभाग है और फंडिंग का कोई अभाव नहीं है। योजनाएँ स्वीकृत कराना, धरातल पर उतारना, यह कार्य मेयर, डिप्टी मेयर के अधीन आता है। आप भी देख रहे हैं कि नए क्षेत्र के वार्ड कमिश्नर पुराने क्षेत्र के वार्ड कमिश्नर में आपसी समन्वय और तालमेल नहीं बैठा। पिछले बार भी इन लोगों के बीच गतिरोध होते रहा। तो विकास कार्य को लेकर जिम्मेवार जो हैं उनको पूर्ण जिम्मेवारी उठानी होगी। और सड़क बजबजाती हुई नालियाँ और गिरे हुए तार जिससे दुर्घटनाएँ हो रही हैं, इन सब चीज़ों पर प्रमुख फोकस करना होगा। सिर्फ झाड़ू लेके वार्ड वार्ड घुमाने से विकास कार्य नहीं होगा। इन लोगों को ज़मीन पर उतरना होगा और साफ सफाई से लेकर विधि व्यवस्था जो भी है जिससे आम जन संतुष्ट हो, क्योंकि आपको वोट देकर जनता चुनी हुई है कि विकास कार्य आप चलाएंगे, लेकिन विकास दिख नहीं रहा है तो खैर जनता भी देख रही है और जो मौका और समय मिला है उसमें सुधार लाएं, और नहीं तो फिर बदलाव तो होते ही रहता है।
30 जून तक ही समय है, तो 30 जून को लेकर के अब क्या कोई रणनीति नहीं है बनाएंगे?
अभी माननीय मुख्यमंत्री और प्रभारी मंत्री से मिलेंगे और उनसे निवेदन करेंगे कि सुविधा नहीं तो टैक्स नहीं, इसको तत्काल प्रभाव से रोक लगाया जाए, क्योंकि इतना इतना मालगुजारी और टैक्स बिना सुविधा के जनता से लेना यह बहुत ही शर्मनाक निंदनीय है। तो कोशिश करते हैं और नहीं तो अंत में बाध्य होकर जनता के साथ सड़क पर उतरेंगे।
कांग्रेस के युवा जो चेहरे हैं Deepak तिवारी, उन्होंने स्पष्ट तौर पे कह दिया है कि अब कहीं ना कहीं सरकार से हम अपनी मांगों को रखेंगे और ऐसे में यदि सरकारी से उपेक्षा होती है तो हम सड़क पर जनता के साथ उतरने के लिए मजबूर होंगे। लेकिन कहीं ना कहीं ये सवाल उठना लाजमी है कि यदि सुविधाएं नहीं है, अगर हम याद दिलाएं तो चाहे वो पोल पर बल्ब लगाने की बात हो, एलईडी बल्ब लगाने की बात हो, या पेयजल आपूर्ति योजनाओं को समुचित पाइपलाइन दुरुस्त करके घर घर पेयजल पानी पहुंचाने की बात हो, या फिर अगर हम बात करें कि सड़कों की दुरुस्त की करने की, गली मोहल्लों को चकाचक साफ सफाई करने की, तो इन मामलों में कहीं ना कहीं निगम की कार्यतालिका हमेशा से जनप्रतिनिधियों की उदासीनता की तरह ही खड़ी नजर आती है। ऐसे में सुविधा नहीं टैक्स नहीं के ये अभियान जो कहीं ना कहीं हर किसी के मन में आक्रोश है, उस आक्रोश का फलसफा क्या होगा आने वाला वक्त बताएगा, जिसे देखना दिलचस्प भी होगा और Capital News की निगाह भी रहेगी। सहयोगी तनु नागरिक नोवा के साथ एपी लकी, मेदिनी नगर।